यूटीएल कंपनी में मोस्टली सभी तरह के सोलर inverter देखने को मिलते हैं, चाहे ऑफ ग्रिड हो, ऑन ग्रिड हो या हाइब्रिड हो। आप यूटीएल कंपनी में किसी तरह का भी सोलर inverter खरीद सकते हैं। लेकिन इनका एक सबसे मोस्ट पॉपुलर जो सोलर inverter है वो है UTL Gamma plus MPPT one K V का सोलर inverter, जिसके ऊपर आप एक किलो वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। और इसके अंदर दो वेरिएंट आते हैं, जिस पर एक पर सिंगल Battery लगा सकते हैं, दूसरे पर दो Battery लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इस सीरीज़ का ये एक ही inverter था, लेकिन अभी इसी सीरीज़ का दूसरा inverter भी आ गया है जो कि दो के वी ए का है। लेकिन यहाँ पर जो इनका वन के वी ए का मॉडल था उसका कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं था उस प्राइस रेंज के अंदर। और यहाँ पर जो अभी दो के वी ए का आया है, इसकी प्राइस रेंज के अंदर और इसकी जो स्पेसिफिकेशन है उसके अंदर आपको काफ़ी सोलर inverter देखने को मिलते हैं जो कि इसके कॉम्पिटिटर हैं या इससे बढ़िया भी आप कह सकते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं इस solar panel के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की। तो यहाँ पर इस सोलर inverter का जो लोड कैपेसिटी है वो दो के वी ए का है, तो लगभग डेढ़ किलो वोल्ट तक का लोड आप इसके ऊपर रन कर सकते हैं। दो बैटरियाँ लगानी पड़ती है और इस सोलर inverter के ऊपर आप लगभग 1200 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। अगर आप यूज़ करते हैं 330 वोल्ट के solar panel तो आप लगा सकते हैं चार solar panel को, और अगर आप यूज़ करते हैं 400 और अगर आप यूज़ करते हैं 425 वोल्ट के तो वो आप तीन पैनल को ही पैरेलल कनेक्ट कर सकते हैं। वीओसी रेंज की बात करें तो आपको इसके अंदर 30 वोल्ट से लेकर 99 वोल्ट तक की वीओसी रेंज मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। इसके ऊपर आप बहत्तर सेल और 144 सेल जैसे solar panel का उपयोग कर सकते हैं। और यहाँ पर आप 325 वोल्ट के solar panel का भी उपयोग करते हैं तो दो पैनल को सीरीज में करके इसके ऊपर लगा सकते हैं। लेकिन कंपनी रिकमेंड करती है पैरेलल लगाने के लिए, तो आप इसके ऊपर पैरेलल ही कनेक्ट कीजिए। अब बात करते हैं प्राइस की। प्राइस इसकी एग्जैक्ट अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन ये आपको लगभग सत्रह हज़ार के अराउंड मिल जाता है। इसका जो प्राइस है वो इनके दूसरे यूटीएल गामा जो मॉडल आता है टू के वी का, उससे थोड़ा सा कम है। और यहाँ पर उससे टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में भी थोड़ा कम है, क्योंकि वो दो किलो वोल्ट पैनल को सपोर्ट करता है, ये सिर्फ 1200 वोल्ट के पैनल को सपोर्ट करता है। लेकिन यहाँ पर इस प्राइस रेंज के अंदर आपको दूसरी कंपनियों में काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि स्मार्टन कंपनी में सुपर सीरीज़ का जो पच्चीस सौ वी ए का सोलर inverter आता है वो आप ले सकते हैं, जिसके ऊपर आप पच्चीस सौ वी ए तक का लोड चला सकते हैं और 1800 वोल्ट तक के solar panel लगा सकते हैं। बाकी जो स्पेसिफिकेशन रही वो ऑलमोस्ट सेम रहती है, हालांकि वीओसी थोड़ी कम है। स्मार्टन के अंदर आपको 90 वोल्ट की वीओसी रेंज मिलती है, लेकिन उसके ऊपर भी आप 45 वोल्ट की वीओसी वाले दो पैनल को सीरीज कर सकते हैं या सभी पैनल को पैरेलल में भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसकी जो प्राइस है वो लगभग चौदह हज़ार रुपये है, चौदह हज़ार से सस्ता ही आपको पड़ जाता है। तो आप देखेंगे कि जो पैनल कैपेसिटी और लोड कैपेसिटी है वो यूटीएल वाले से थोड़ी सी ज़्यादा है।
और प्राइस भी यूटीएल वाले से कम है और इसके ऊपर हैवी लोड भी चला सकते हैं। आप अगर एयर कंडीशनर जैसे हैवी लोड को भी चलाना चाहते हैं तो smarten वाले के ऊपर चला सकते हैं। वहीं यूटीएल वाले के, वहीं यूटीएल वाले में आपको कुछ खास फीचर मिलते हैं, एलईडी डिस्प्ले मिलती है और यूज़र अपने हिसाब से सभी पैरामीटर को चेंज कर सकता है और यहाँ पर प्रायोरिटी सिलेक्शन जैसे फीचर भी देखने को मिलते हैं, जिससे कि आप अपना बिजली का बिल कम कर सकते हैं या Battery बैकअप ज़्यादा ले सकते हैं। तो दोनों ही inverter में कुछ कुछ खास फीचर है, लेकिन अगर आप लोड और पैनल को देख के चलेंगे तो smarten वाला ज़्यादा सही रहेगा और अगर आप फीचर को देखते चलेंगे तो यूटीएल वाला सही रहेगा। तो यहाँ पर smarten कंपनी वाले की मदद से आप डेढ़ किलो वोल्ट तक का सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं और यूटीएल वाले से आप एक किलो वोल्ट तक का सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जाते हैं पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी की ओर तो वहाँ पर आपको लगभग नौ से दस हज़ार रुपये में ही मिल जाता है एप्रो कंपनी के अंदर एच बाईस सौ, जिसके ऊपर आप दो के वी तक का लोड चला सकते हैं, सोलह सौ वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं, जो कि यूटीएल वाले से थोड़ा सा ज़्यादा पैनल को सपोर्ट करता है। लेकिन पीडब्ल्यूएम होने के कारण ये कम वीओसी को सपोर्ट करेगा। 46 वोल्ट की वीओसी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। बाकी इन सभी में आपको प्योर साइन वेव, दो साल की वारंटी जैसे फीचर मिलते हैं, यूपीएस मोड और नॉर्मल मोड, ये सभी फीचर आपको सभी inverter के अंदर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर आपका बजट अच्छा है देन आप यूटीएल को ले सकते हैं, अदरवाइज smarten कंपनी वाला भी ले सकते हैं MPPT के अंदर और एप्रो वाला भी ले सकते हैं पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी के अंदर। अगर इन सभी solar panel की एग्जैक्ट प्राइस आपको पता है या आप ये सभी solar inverter सेल करते हैं तो वीडियो कमेंट बॉक्स में अपनी शॉप का एड्रेस डाल सकते हैं, इनका प्राइस बता सकते हैं। और इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।